नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK trading. तारीख है दोस्तों 20 जून 2022, समय नौ बज के ग्यारह मिनट छप्पन सेकेंड हो रहे हैं। और देखिए पांच लॉट मैंने करेंसी को बाय किया हुआ है फिलहाल। देखिए इसको मैं कट कर दूंगा, ये कोई टेंशन वाली बात नहीं है क्योंकि मैंने ऐसे ही अभी लिया हुआ है। और अभी मैं पहले वन परसेंट CHALLENGE पर आता हूँ। तो लास्ट टाइम तैंतालीस हज़ार तीन सौ तिरासी का कैपिटल हो गया था हम लोगों ने और BANKNIFTY का एक कॉल ऑप्शन में हम लोगों ने एक हज़ार तिरपन का प्रॉफिट बुक किया था। नेट अमाउंट छः सौ चौवन रुपये का मेरे पास आया था, मेरा चार सौ तीस का टारगेट था। लेकिन ये छः सौ चौवन को जब आप इसमें जोड़ेंगे ना तो चौवालीस हज़ार सैंतीस रुपये का आएगा, ठीक है, मूल अमाउंट। उसमें मैंने विड्रॉ कर लिया था अट्ठारह हज़ार नौ सौ को। क्यों? क्योंकि मैं एक दिन Trading में अवेलेबल नहीं था और दूसरे दिन फ्राइडे और सैटरडे संडे हो जाता है, यानी कि वीकेंड हो जाता है। तो इस हिसाब से क्या हुआ कि मैंने उस दिन विड्रॉ कर लिया था अट्ठारह हज़ार नौ सौ, यानी कि लगभग लगभग अपना हाफ अमाउंट यहाँ से विड्रॉ करके रख दिया था अपने बैंक अकाउंट में, इनके सिक्योरिटी पर्पस मैंने रख दिया। तो अब अट्ठारह हज़ार नौ सौ तो विड्रॉ कर लिया और उसके बाद मेरा पेमेंट कितना बचा टोटल मिला के, तो मिला मेरा यहाँ पे पंद्रह बारह पच्चीस के आसपास में मेरा अमाउंट बच जाता है, ठीक है, चूंकि इसमें अभी मार्जिन यूज हो गया ना, तो पच्चीस हज़ार के आसपास में अमाउंट रह जाता है। तो पच्चीस हज़ार, लेकिन मेरा मूल अमाउंट चौवालीस हज़ार सात सौ, चौवालीस हज़ार सैंतीस रुपया ही है, ये हम लोग मान के चल रहे हैं। तो चौवालीस हज़ार सैंतीस का अगर आज हम एक परसेंट की बात करते हैं तो चौवालीस हज़ार सैंतीस का एक परसेंट निकालते हैं। देखिए एक परसेंट निकाला तो हो गया चार सौ चालीस रुपया सैंतीस पैसा, यानी कि आज का हमारा टारगेट चार सौ चालीस रुपये के आसपास होगा या चार सौ इकतालीस रुपए के आसपास में होगा बीस तारीख को। तो अभी मैंने करेंसी को क्या किया है, बाय किया है, ये मेरा वैलिड नहीं होगा। आ, ट्रेड लिया है, ट्रेड को गिनती करेंगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन इसमें मुझे उतना भी कॉन्फिडेंस नहीं है तो मैं इसको भी कट भी कर सकता हूँ, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर एक बाउंस आता है तो उस बाउंस को यूज़ करने के बाद मैं इसको पोजीशन को कट कर दूंगा। तो आज मार्केट जो है पंद्रह हज़ार तीन सौ चौंतीस पर सेटल हुआ है, थोड़ा बाउंस दिखाने की कोशिश कर सकता है। अब वो कितना सस्टेनेबल बाउंस होगा I don't know. ऊपर की तरफ में पंद्रह पाँच सौ इसका हैवी रेजिस्टेंस है, पंद्रह पाँच सौ, तीन सौ पचास भी रेजिस्टेंस बढ़िया वाला है, चार सौ भी बढ़िया रेजिस्टेंस है। ये सारे रेजिस्टेंस एरिया है, पंद्रह चार सौ, तीन सौ पचास से इसको रेजिस्टेंस शुरू हो जाता है। तो फिलहाल अभी मैं करेंसी पे देखता हूँ, अगर सौ रुपये के भी यहाँ पे से मामला जमा तो कम से कम ब्रोकरेज आज का यहाँ पे निकल जाएगा, ठीक है ना। और बाकी फिर कोई दूसरा ट्रेड बनेगा तो उसमें मैं एंट्री करने की कोशिश करूंगा। अभी लाइव सेशन ऑन होगा अपने स्टूडेंट लोगों के साथ, फिर आपसे वहां पे मुलाकात होगी। आज का टारगेट चार सौ चालीस रुपए का है, तो वेट करता हूँ। चलिए लाइव सेशन ऑन कर लेता हूँ।
और यहाँ देखिए साढ़े बा-, साढ़े बारह रुपये का प्रॉफिट भी मेरा स्टार्ट हो चुका है और मार्केट बत्तीस इकतीस पॉइंट के आसपास सेटल हो रहा है। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पर मैं एक छोटा सा स्टॉप लॉस 77.96 के आसपास का लगा के वेट कर लूँगा, 76.9 के आसपास का, 96 के आसपास का, और वेट कर लूँगा। नमस्कार रमेश जी, आज का टारगेट 440 रुपये का है अकॉर्डिंग 1%। नमस्कार सारे लोगों को, मॉर्निंग अमित जी। आज का टारगेट 440 है। करेंसी मैंने ऐसे लिया हुआ है और अगर कुछ बना तो ठीक है, नहीं तो करेंसी काट के फिर कोई स्टॉक्स में चला जाऊंगा। अभी फिलहाल वेट करता हूँ। करेंसी में आज उतना कॉन्फिडेंस नहीं है मुझे, है ना, करेंसी में उतना आज कॉन्फिडेंस नहीं है, इसलिए ज़्यादा नहीं। 440 का आज का टारगेट है मेरे 1% CHALLENGE के हिसाब से। मैंने कुछ पैसे विड्रॉ कर लिए थे, 18,900 का विड्रॉ कर लिया था, 17/6/2022 को विड्रॉ कर लिया था। मूल अमाउंट अभी भी चौवालीस हज़ार सैंतीस रुपये का है। उस दिन नेट अमाउंट 654 का प्रॉफिट हुआ था लास्ट टाइम में। टोटल जोड़ के चौवालीस सौ सैंतीस रुपये बन चुका है मेरा। 41,890 से शुरू करके 44,000 तक हम लोग आ चुके हैं। और आज देखते हैं क्या यहाँ तक आता है। 78 थोड़ा हर्डल है इसको आगे में। 78 अगर ब्रेक होता है 78 को तो फिर एक मूवमेंट कर सकता है। 78, हाँ 78 के पास हर्डल है। 78 को अगर जैसे ही तोड़ेगा तो एक मूवमेंट ऊपर दिखा देगा। मॉर्निंग मॉर्निंग। चलिए वेट करते हैं।
नमस्कार मैम, चलिए। और आज बैंकिंग स्टॉक कैसा चल रहा है? एक्सिस बैंक वेट करते हैं। जुबिलेंट फूड 501 रुपए के ऊपर मूवमेंट कर सकता है। 78 इसका हर्डल है। नमस्कार पाटिल साहब। आ, इस करेंसी का। मॉर्निंग सुभाजीत जी। चलिए वेट करते हैं। ऐसा करता हूं कि इसको काट देता हूं करेंसी को, है ना, थोड़ा सा मोमेंट में ये है, अभी मैं इसको काट देता हूं। आज वैसे भी इसमें मुझे कॉन्फिडेंस नहीं लग रहा है, तो मेरा पोजीशन बारह रुपये कॉस्ट टू कॉस्ट खत्म हुआ ना, नो प्रॉफिट नो लॉस, है ना, कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं। आज इसमें मुझे उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, तो मैं थोड़ा सा इसको अवॉइड करके ही रखूंगा। सन फार्मा एक मूवमेंट तो लग रहा है। सन फार्मा आठ सौ चौदह रुपये के ऊपर एक मूवमेंट कर सकता है, नहीं मूवमेंट तो लग रहा है सन फार्मा। एशियन पेंट छब्बीस सौ तेईस पर है, ओके।
देख लेता हूँ शिशुपाल जी। एशियन पेंट मैं इसमें पहले मेंशन कर दूं कि करेंसी जो है नो प्रॉफिट नो लॉस अभी फिलहाल हुआ है, ठीक है। 430 का आज टारगेट है। एशियन पेंट 2623, अरे थोड़ा नीचे आने दीजिए, 2600 पर बाय करिए एशियन पेंट, 2600 के आसपास बाय करिए। अगर 50 30 क्वांटिटी 2606 पे चल रहा है, अगर 2600 पर मिलता है तो 2600 पर भी बाय कर सकते हैं एशियन पेंट को। 2600 के नीचे फिर बाय नहीं करना है, ठीक है। 2600 के ऊपर पास में रहे तो बाय करना, एक आध पॉइंट नीचे कर सकते हैं, नहीं तो ये फिर इस गैप को फिल करने आ जाएगा। सन फार्मा 814 के ऊपर बाइंग हो सकता है। 2600 एक बढ़िया सपोर्ट एरिया है इसका। 2600 के पास से इसको बाउंस करके ऊपर जाना चाहिए। ये जो पहली कैंडल का लो है यही एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और यहाँ से बाउंस करके ऊपर जाना चाहिए। और 2623 के ऊपर अगर निकल जाए, 25 के ऊपर निकल जाए तो और अच्छी बात है, फिर तो और अच्छी बात है। मेरा 430 का लॉस या 430 का प्रॉफिट यही टारगेट है, ए, सॉरी 440, आज जो है 440 का होगा, ठीक है। या तो 430 का लॉस लेंगे या तो 430 का प्रॉफिट लेंगे। बिल्कुल एकदम 2600 पर से बाय करिए, 2600 के आसपास में बाइंग करिए। 2600 आ चुका है, इसमें एशियन पेंट में बाइंग करिए, ऊपर टारगेट 2620 तक के मिल जाएंगे, 2610 और 2620 ये दो टारगेट आपको मिल जाएगा।
बिल्कुल मिल जाएगा। चलिए देखते हैं। वेट करते हैं। एक सौ अड़तालीस रुपये, एक सौ सैंतीस रुपये, एक सौ अस्सी रुपये, यही चल रहा है अभी मेरा प्रॉफिट लॉस। चार सौ तीस का, सॉरी चार सौ तीस बार बार बोल रहा हूँ, चार सौ चालीस का टारगेट या चार सौ चालीस का लॉस, ये दो चीजें फिक्स है। तो क्या कह रहे जिंदल फोटो अवेलेबल, ओके। तो मार्केट ने तो काफी गिरावट दिखाया है ना, तो अच्छे अच्छे स्टॉक्स आप लोगों ने सेलेक्ट कर रखे हैं तो अच्छी बात है, नहीं कर रखा है तो कर लीजिए, बहुत समय है अभी, आपको और समय मिल सकता है, बिल्कुल करिए। छब्बीस सौ बीस तक, छब्बीस सौ बीस तक जाना चाहिए एशियन पेंट को, छब्बीस सौ बीस या छब्बीस सौ बीस ये टारगेट होगा। छब्बीस सौ बीस रुपए का मैंने टारगेट ऊपर लगा दिया है। CHALLENGE 1% आप लोगों का चल रहा है कि नहीं चल रहा है? देखिए हम लोगों ने इकतालीस हजार आठ सौ नब्बे से शुरू किया, चौवालीस हजार सैंतीस तक आ गया, अठारह हजार नौ सौ विड्रॉ मारा है। मूल अमाउंट अभी भी हम चौवालीस हजार का ही मान के चल रहे हैं विड्रॉ करने के बाद भी, क्योंकि ये तो उसी का पैसा निकाला ना, उसको वापस डाल दूंगा उसमें, है ना। तो हम लोगों का सही सही चल रहा है, टारगेट 1% हम लोग को लेते रहना है। आप लोग का भी चल रहा है, बहुत बढ़िया। कौन कौन लोग चला रहे हैं CHALLENGE 1%? इससे आपको क्या होगा, एक डिसिप्लिन मेंटेन हो जाता है, है ना। कहने को लोग कह सकते हैं कि 1% में क्या होगा, लेकिन अगर आप ओवरऑल देखें तो आपके लिए 1% अगर डेली आप लेके जाते हैं तो काफी ज्यादा अच्छा अमाउंट लेके घर जाते हैं। देना भी उतना ही है, देना भी उतना ही है।
उससे ज्यादा नहीं। इसके पास रिसेंटली हर्डल बन गया है छब्बीस सौ आठ रुपए का, छब्बीस सौ आठ रुपए का इसके लिए रिसेंटली हर्डल है, छब्बीस सौ सात, छब्बीस सौ आठ इसके लिए मेनली हर्डल है। ये हर्डल अगर ब्रेक होता है तो आपको मूवमेंट बनेगा। और हेडेक नहीं दिमाग को, हाँ फर्स्ट डे एसएल हुआ लेकिन अब डेली प्रॉफिट। ओके मदन जी बहुत बढ़िया, फर्स्ट डे एसएल और डेली प्रॉफिट हो रहा है और हेडेक भी नहीं हो रहा है दिमाग को, बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि बड़ा कैपिटल मैग्नेट वाला सिद्धांत है ना, बड़ा कैपिटल बड़ा मैग्नेट से हमें छोटा लोहा को खींच लेना है, छोटा चुंबक को खींचना है, तरह बड़ा कैपिटल से छोटे कैपिटल को हम लोग बना लेंगे आराम से। <clears throat> उसके लिए टेंशन नहीं होगा। तो वेट करेंगे फिलहाल। समय हो गया है नौ बज के इकतालीस मिनट और उनचास सेकेंड। तो बावन रुपए का, चौवालीस रुपए का अभी तो एक सौ पचास के ऊपर प्रॉफिट हो गया था, हो जाएगा ये छब्बीस सौ दस पहला, अभी का हाई मारा छब्बीस आठ पचास और छब्बीस सौ बीस ये टारगेट होगा। हालांकि इससे बड़े टारगेट भी दे सकता है। एक सौ पच्चीस हो गए प्रॉफिट। तो चलिए देखते हैं कि हमारा चार सौ चालीस का प्रॉफिट या चार सौ चालीस का लॉस आज क्या बुक करते हैं। अभी हमारा एक सौ तेईस का प्रॉफिट चल रहा है, वेट करते हैं। समय हो गया है दस बज के छह मिनट और सात मिनट हो गए। चलिए जैसे ही क्रॉस करा फास्ट हो रहा है ना, बिल्कुल तो वेट करेंगे, वेट करेंगे, कोई बात नहीं है ना। यहाँ पे एडवांस है तेईस, डिक्लाइन है सत्ताईस, इसका मतलब क्या है कि मार्केट साइडवेज है, ऑप्शन सेलर पैसा बना रहे हैं, ऑप्शन बायर पैसा नहीं बनाएगा। ठीक है, आज के दिन में ऑप्शन बायर पैसा नहीं बना सकता। और स्टॉक ट्रेडर जो है, जो कैश में ट्रेड करते हैं, उनके दोनों साइड के एसएल कटने के पूरे चांस बनेंगे। क्या बनेगा? दोनों साइड का एसएल कटने का पूरा चांस बनेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे एडवांस और डिक्लाइन इक्वल इक्वल चल रहा है।
तो हम लोग अपने रिस्क मैनेजमेंट से सिर्फ वेट कर सकते हैं और कुछ भी नहीं। फिलहाल समय हो रहा है दस बज के तेरह मिनट और सत्रह सेकंड। देखिए समय हो रहा है दस बज के पच्चीस मिनट और अड़तालीस सेकेंड और आज का मार्केट है प्योर साइडवेज। तो चाहे तो यहाँ से पोजीशन कट कर लीजिए, साइडवेज मार्केट है, तीन सौ तेरह रुपये का लॉस लेके निकल जाइए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। प्योर साइडवेज चल रहा है मार्केट, दस पॉइंट बीस पॉइंट पॉजिटिव होता है, फिर मार्केट दस पॉइंट बीस पॉइंट निगेटिव हो जाता है। तो इसको आप क्लोज कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि साइडवेज मार्केट में रहेंगे ना तो फ्रस्ट्रेशन के शिकार हो जाएंगे। तो इसको क्या करते हैं, क्लोज कर सकते हैं। कौन कौन सहमत हैं क्लोज करने से साइडवेज मार्केट में, बताइए कौन कौन एग्री हैं। हालांकि ये गड़बड़ नहीं है, खराब नहीं है, है ना, खराब नहीं है, लेकिन एग्री है ना, ओके, खराब नहीं है, लेकिन क्या है ना कि फ्रस्ट्रेशन कर देगा, मतलब आपको सबको फ्रस्ट्रेट कर देगा कि अरे यार ये कहाँ कहीं नहीं जा रहा है, दिमाग खराब है, तो एक आध दिन फ्रस्ट्रेशन में बीतेगा, है ना, वो प्रॉब्लम हो जाएगा। इसीलिए तो एक सिस्टम फॉलो करिए, या तो आप स्टॉप लॉस अगर लेना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस लगा लीजिए। अगर यहाँ से दस पॉइंट का मैं स्टॉप लॉस लगाता हूँ, या दस पॉइंट नहीं, अब मैं पाँच पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाऊँ ना, क्योंकि दो सौ छप्पन तो ऑलरेडी चल रहा है, और पाँच पॉइंट लगाता हूँ तो पच्चीस सौ पंचानवे का होता है, तो मैं यहाँ पच्चीस सौ पंचानवे का स्टॉप लॉस लगा दूंगा ना, तो चार सौ चालीस का लॉस अपने आप बुक हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि मैक्सिमम लोग आप लोग क्या कर रहे हैं कि आप लोग तैयार हैं इसको कट करने के लिए, क्यों? क्योंकि साइडवेज है मार्केट। तो या तो आप वो कट कर लीजिए या फिर आप एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए कैलकुलेशन से कि उतना का ही लॉस होगा और छोड़ दीजिए, यही तो कर सकते हैं, है ना। तो चार सौ चालीस के हिसाब से क्या करते हैं, पहले मैं देखूं कि हाँ, तो इसमें क्या करूं, पैंतालीस है ना, पैंतालीस मैं एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर देता हूं, पच्चीस सौ पंचानवे, हाँ ऐसा लगा के छोड़ देता हूं, और चौबीस सौ चौरानवे रुपया, चौरानवे रुपया अस्सी पैसा, ठीक है, ये ऐसा लगा के मैं यहाँ पे छोड़ देता हूं। चौबीस सौ चौरानवे रुपया अस्सी पैसा, चौबीस सौ चौरानवे रुपया पंचानवे पैसा, ये, ये सेल करना ना, सेल करना है पैंतालीस, अच्छा पच्चीस सौ चौरानवे रुपया अस्सी पैसा और पच्चीस सौ चौरानवे रुपया नब्बे पैसा, ये स्टॉप लॉस लगा के छोड़ दे रहा हूँ। ये मैंने 440 का हिसाब से स्टॉप लॉस लगा के छोड़ दिया, ठीक है, क्लियर ना। और अभी समय हो गया है दस बज के उनतीस मिनट और आठ सेकेंड। तो देखते हैं क्या 440 का लॉस या 440 का प्रॉफिट। प्रॉफिट आएगा तो ऊपर बहुत आएगा, नहीं आएगा तो स्टॉप लॉस कर देगा। क्लियर है ना? तो क्लोज कर दें, साइडवेज है, क्या दिक्कत है, बंद कर देते है कि नहीं। देख रहे एडवांस डिक्लाइन का रेशियो भी देखिए तो बिल्कुल भद्दा रेशियो है, तेईस सत्ताईस का रेशियो चलता है, तेईस छब्बीस का रेशियो चलता है, तो बिल्कुल साइडवेज है, फ्रस्ट्रेशन में चल जाएंगे बहुत सारे लोग, है ना। तो चलिए क्लोज करता हूं ये, और प्रॉफिट आएगा या लॉस होगा दोनों ही दिखा दूंगा, टेंशन वाली बात नहीं है रिकॉर्डिंग में, है ना। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। 310 का प्रॉफिट हो रहा है, समय हो गया है दस बज के चौवन मिनट और तीस सेकेंड। तीन देखिए जो स्टॉप लॉस था वो स्टॉप लॉस तो नहीं कटा, हिट तो नहीं हुआ, तो निश्चिंत लगा के छोड़ दिया इसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। प्रॉफिट यही है आपके सामने में, 140 हो चुका है, 136, अभी 300 तक भी था। तो अभी देखते हैं क्या वो 440 का प्रॉफिट आ पाता है या नहीं आ पाता है। आ जाना चाहिए 440 का एक प्रॉफिट, अभी 230 का प्रॉफिट हो गया वापस से। तो देखिए बिल्कुल बने हैं डिसिप्लिन के साथ, कोई दिक्कत नहीं, और आराम से बने रहिए, ट्रेड करिए। मैंने एशियन पेंट आप लोगों को भी अपने टेलीग्राम चैनल और साथ ही RK trading mobile app पे डाला हुआ है, वहाँ पे भी आप लोग प्रॉफिटेबल में हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक 440 के टारगेट के लिए मुझे चार सौ पंद्रह, छब्बीस सौ पंद्रह तक का लेवल अगर आता है तो ये 440 का टारगेट प्रॉफिट बुक हो जाएगा, आ जाएगा। अभी देखते हैं कहाँ पर से ये प्रॉफिट बुक होता है। स्टॉप लॉस भी बिल्कुल लगा हुआ है, मैनेज करके थोड़ा स्टॉप लॉस मैं ऊपर कर लेता हूँ इसमें, है ना, थोड़ा स्टॉप लॉस ऊपर कर लेता हूँ। देखिए पच्चीस अंठानवे, यहाँ पे मैंने स्टॉप लॉस ऊपर कर लिया थोड़ा सा। अब देखते हैं क्या सिचुएशन बनता है, वो मेरा टारगेट आता है या नहीं। एक परसेंट यानी चार सौ चालीस रुपये आज का वैल्यू बनेगा मेरा। तो वेट करता हूँ, समय हो रहा है दस बज के पचपन मिनट उनचालीस सेकेंड और आप देख रहे हैं YouTube channel RK trading. Recording pause करता हूँ। तो दोस्तों हाई लगा दिया 2615, यानी कि लगभग 450 का मुझे प्रॉफिट हो रहा था। हालांकि अभी बुक नहीं किया, 400 चल रहा है। देखिए ओवरऑल पोजीशन, और समय पहले देख लीजिए, समय हो रहा है ग्यारह बज के चार मिनट और तेईस सेकेंड। तो तीन सौ छियासी, चार सौ के आसपास का प्रॉफिट हो चुका है दोस्तों। अब मुझे यहाँ पे देखना पड़ेगा कि और ये ऊपर कितना जाता है। 418 हो चुका है, 366 पे वापस आ गया, 406, तो धीरे धीरे अभी मैं इसके साथ बना हुआ हूँ और 450 हो गया, चार सौ इक्यावन, देखिए टारगेट डन हो गया है ना। तो आज का वन परसेंट CHALLENGE जो है अब लगभग कंप्लीट होने वाला है। बस मैं कब प्रॉफिट बुक करता हूँ, थोड़ा सा ब्रोकरेज और थोड़ा सा ऊपर आ जाए तो मज़ा आ जाए। 450 हो चुके हैं तो चार सौ बिरानवे अब प्रॉफिट बुक कर सकता हूँ, अब कोई टेंशन वाली बात नहीं, 500 के आसपास का प्रॉफिट हो जाएगा। देखिए चार सौ बिरानवे, पाँच सौ सत्रह। तो अब दोस्तों समय हो गया है ग्यारह बज के पाँच मिनट और मैं चार सौ अठहत्तर रुपये का प्रॉफिट बुक करता हूँ और आप लोगों से मिलता हूँ चार सौ पाँच सौ का नेक्स्ट वीडियो में। मेरा टारगेट इधर हो गया है पाँच सौ पैंतीस रुपये का प्रॉफिट। चलिए दोस्तों, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, एक परसेंट भी प्रॉफिट लेंगे डेली तो अपना काम फिनिश हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे चार सौ अस्सी रुपये ब्रोकरेज काट भी दूंगा तो चार सौ अस्सी रुपये का प्रॉफिट हाथ में आ जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे मेंटेन कर देता हूँ कि आज का जो है अभी प्रॉफिट है पाँच सौ पैंतीस के आसपास में, ये सॉरी ये करेंसी, तो करेंसी में तो नो प्रॉफिट नो लॉस हुआ ना, इसमें तो नो प्रॉफिट नो लॉस हुआ। और यहाँ पे लिया था मैंने बीस छः बाईस एशियन पेंट है ना, पैंतालीस क्वांटिटी को बाय ही किया था और यहाँ पे एक्शन बाय किया और क्वांटिटी पैंतालीस लिया और अभी जो है चार सौ अस्सी। चलिए चार सौ अस्सी यानी कि चार सौ अस्सी के आसपास प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ। चलिए दोस्तों, ठीक है ना, तो चार सौ छियानवे चल रहा है, कंप्लीट हो गया एक परसेंट CHALLENGE। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों देखिए अभी मैंने पोजीशन काटा नहीं है, समय ग्यारह बज के सत्रह मिनट नौ सेकंड हो रहा है और एक हज़ार का प्रॉफिट हो गया। चूंकि डायरेक्शन मुझे सही मिला तो मैं रुक गया ज़रा। और यहाँ पे आप देखिए कि मुझे एक हज़ार नौ सौ छियानवे माने नौ सौ छियानवे या ग्यारह सौ के आसपास का प्रॉफिट होता हुआ दिख रहा है। तो अब ये मैंने क्या किया ना कि मेरा जो टारगेट था साढ़े पाँच सौ, यहाँ से देखिए मैंने स्टॉप लॉस को ऊपर कर दिया। क्या किया मैंने, स्टॉप लॉस को ऊपर कर दिया पंद्रह पॉइंट, यानी कि अगर पंद्रह पॉइंट कर रहा हूँ तो पंद्रह चौके साठ, छह सौ बीस रुपये, यानी कि सात सौ रुपये के लगभग लगभग मेरा यहाँ पे प्रॉफिट बुक हो जाएगा। तो मैंने स्टॉप लॉस तो सात सौ रुपये, सात सौ बीस रुपये, यहाँ पर मैं सात सौ बीस को मेंटेन कर लूंगा। सात सौ बीस का मेंटेन करने का मतलब कि अगर ये स्टॉप लॉस कट जाता है ट्रेलिंग एसएल, तो मुझे सात सौ बीस रुपये का लगभग लगभग प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, मैं फिर से कैलकुलेशन कर लेता हूँ। छब्बीस सौ उन्नीस पे लगाया है, छब्बीस सौ पाँच, तो छब चौ कितना हुआ, चौदह पॉइंट चौदह इंटू पैंतालीस, तो कितना हुआ छः सौ तीस रुपये। तो यहाँ पे मैं छः सौ तीस का एक मेंटेन करता हूँ। देखिए ये क्या करता हूँ, छः सौ तीस रुपये, ठीक है, ये छः सौ तीस रुपये तो ये मेरा बुक हो गया, हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं। अगर और ऊपर जाएगा तो और अच्छी बात है, नहीं तो छः सौ तीस रुपये मेरा बुक होके कंप्लीट हो जाएगा। तो एक परसेंट से ऊपर हो गया मेरा काम, है ना। तो वेट कर लेंगे, या तो स्टॉप लॉस कट जाए या और ऊपर चला जाए, अच्छी बात है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो चलिए अब मैं बंद करता हूँ, फाइनली ये फाइनल ही हो गया। अब मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।